मैं कमलेश जादवानी आपका Vyapaar Vishwa चैनल में स्वागत करता हूँ। रूटीनली कुकिंग के बाद किचन एरिया यह ऑयली स्टेन से ख़राब हो जाता है। उसे क्लीन करने के लिए आसानी हो, इसके लिए आज के वीडियो में everyday kitchen cleaner liquid formula आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इसे ध्यानपूर्वक इस्तेमाल करें और सुरक्षित रहें। इस वीडियो से जुड़े रहें और अपना ज्ञान बढ़ाएँ। जुड़ेगा भारत तभी तो बढ़ेगा भारत। इस वीडियो में हम चार पॉइंट्स पर बात करेंगे, जिसमें से पहला पॉइंट है मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल होने वाले केमिकल्स। सेकंड इसमें flow chart for manufacturing preparation, यानी कौन सी स्टेप में कौन सा केमिकल डालना है उसके बारे में बात करेंगे। केमिकल इस्तेमाल करने की मात्रा, कितना कंपोजिशन में कितनी मात्रा में कौन सा केमिकल इस्तेमाल करना है। उसके बाद का पॉइंट है केमिकल इस्तेमाल करने की वजह। अब देखिए, सबसे पहला केमिकल है आरओ वाटर, इथॉक्सिलेट अमाइन या थिकनर, आइसोप्रोपिल अल्कोहल 99%, साइट्रिक एसिड और सबसे अंत में सोडियम हाइड्रोक्साइड 40% सॉल्यूशन। अब अब आता है पॉइंट कौन सी स्टेप में कौन सा केमिकल डालना है उसके बारे में देखिए। इथॉक्सिलेट अमाइन सबसे पहले लीजिए, आरओ वाटर में ऐड कीजिए। अच्छे से जब मिक्स हो जाएगा, विजुअली इंस्पेक्शन कर लीजिए, कंटिन्यूस स्टरिंग चालू रखिए। जब यह पूरे से मिक्स हो जाएगा उसके पश्चात उसमें आइसोप्रोपिल अल्कोहल मेजर कर उसमें पोर्शन वाइज स्लोली एडिशन करें। यह एडिशन करते हुए इतना ध्यान दें कि कहीं पर भी फायर या आग चालू ना हो। एडिशन अच्छे से हो जाने के पश्चात होमोजीनियस लिक्विड दिखने के बाद आप उसमें साइट्रिक एसिड का सॉल्यूशन बना लें। साइट्रिक एसिड का सॉल्यूशन बनाने के लिए इसी बैच में का आरओ वाटर इस्तेमाल करें, बाहर से वाटर इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो आपका बैच साइज बढ़ेगा। वही वाटर में डिज़ोल्व कर कर इसे इस सॉल्यूशन में ऐड करें। जब यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके पश्चात इस सॉल्यूशन का पीएच आपको सोडियम हाइड्रोक्साइड 40% सॉल्यूशन से इसका पीएच आपको 10 पीएच मेंटेन करना है। यह अगर 40% लिक्विड आपके पास अवेलेबल नहीं होगा तो इसे बनाने के लिए आपको 40 ग्राम सोडियम हाइड्रोक्साइड लेकर 60 ml वाटर में डिसॉल्व कर ले। यह आपका जो लिक्विड बनेगा इसे आप 40% सॉल्यूशन बोल सकते हैं। इसके लिए आपको अलग से वाटर लेना है, यह बैच का वाटर इस्तेमाल नहीं करना है। सोडियम हाइड्रोक्साइड 40% सॉल्यूशन से पीएच एडजस्ट होने के पश्चात जो लिक्विड आपको मिलेगा वह लिक्विड आपका रेडी टू फील सॉल्यूशन होगा। इस सॉल्यूशन को आप फिलिंग बॉटल में फिल कर कर लेबलिंग कर सकते हैं। लेबलिंग पर स्पेशली एक प्रिकॉशन मेंशन करना है।
कीप अवे फ्रॉम फायर, क्योंकि इसमें आपने आइसोप्रोपिल अल्कोहल का इस्तेमाल किया है, इस वजह से यह प्रिकॉशन आपको मेंशन करना ज़रूरी है ताकि यूज़र को पता चल सके कि इसमें आपने आइसो या किसी सॉल्वेंट का इस्तेमाल किया है, इसीलिए आपने ये प्रिकॉशनरी मेजर उसमें मेंशन किया है। अब देखिए, एक किलो या एक लीटर आपको अगर यह सॉल्यूशन लिक्विड बनाना है तो उसके लिए कितनी मात्रा केमिकल की लगेगी उसके बारे में विस्तृत जानकारी। आरओ वाटर यह 950 ग्राम लगेगा। इथॉक्सिलेट अमाइन जो भी आपके पास अवेलेबल होगा उसे 10 ग्राम लीजिए। यहाँ पर हम किसी भी ब्रांड का प्रमोशन नहीं कर रहे हैं। आइसोप्रोपिल अल्कोहल यह 20 ग्राम लगेगा। साइट्रिक एसिड यहाँ पर 3 ग्राम लेना है और सोडियम हाइड्रोक्साइड 40 परसेंट यह आपको पीएच में 40 परसेंट सोल्यूशन यह आपको पीएच मैनेज करने के लिए या मेंटेन करने के लिए लेना है। यहाँ पर आपको आपके हिसाब से केमिकल की मात्रा कम ज़्यादा कर आप आपका फॉर्मुलेशन की कॉस्ट सेट कर रिजल्ट्स पर निर्भर करता है कि आपको मार्केट में कौन सा प्रोडक्ट सेल करना है। कमर्शियलाइज जाने से पहले आपको ट्रायल लेना ज़रूरी है और उसके रिजल्ट्स के अनुसार आप केमिकल की मात्रा कम ज़्यादा करें। अब आता है कौन सा सॉल्यूशन किस वजह से लिया है, उसके बारे में केमिकल एप्लीकेशन क्यों किया है। आरओ वाटर यहाँ पर डायलुएंट और सॉल्वेंट के तौर पर इस्तेमाल किया है। इथॉक्सिलेट अमाइन यहाँ पर foaming agent, surfactant and detergency property के लिए इस्तेमाल किया है। आइसोप्रोपिल अल्कोहल यह यहाँ पर सॉल्वेंट के तौर पर इस्तेमाल किया है। साइट्रिक एसिड यहाँ पर स्टेन रिमूवर के तौर पर इस्तेमाल किया है। यहाँ पर आपको स्पेशली एक प्रिकॉशन मैंने बताई है, keep it away from fire. यह मैंने यहाँ पर सिम्बॉल दिया है, आपको आपके लेबल पर यह इस्तेमाल करने के इसमें मेंशन करना ज़रूरी है। और सोडियम हाइड्रोक्साइड 40 परसेंट सोल्यूशन यहाँ पर पीएच मॉडिफाइंग एजेंट के तौर पर इस्तेमाल किया है। इनमें से जो भी केमिकल आपके पास अवेलेबल होगा उसके हिसाब से आप आपका फॉर्मुलेशन सेट कर सकते हैं, केमिकल की मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हैं। इथॉक्सिलेट अमाइन में आप नोनिल फिनॉल इथॉक्सिलेट अगर आपके पास होगा तो आप इसे इस्तेमाल मत कीजिएगा, क्योंकि यह formulation specially ethoxylate amine derivative के ऊपर डिपेंड है। जो आपके पास अवेलेबल होगा आप उसको इस्तेमाल कर कर आप आपका फॉर्मुलेशन सेट कर सकते हैं। इस वीडियो में मैंने बहुत से पॉइंट बताने का प्रयास किया। अगर आपको किसी पॉइंट पर इंफॉर्मेशन चाहिए कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें, मैं उस पर काम कर कर रिप्लाई देने का प्रयास करूंगा। वीडियो से जुड़े रहें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वीडियो का फ़ायदा हो इसके लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज्ञान ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बांटते रहें। Thank you for watching our video.